Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 27, ठीक है, जिसमें बेटा हम क्या कर रहे हैं, इंग्लिश सब्जेक्ट की वर्कशीट है, ये 30 दिसंबर की है और एट्थ क्लास के बच्चों के लिए है। इसमें हम अपना चैप्टर जो कि क्या है, this is जोड़ीज फॉन, ठीक है, वो पढ़ेंगे, उसको कंटिन्यू करेंगे। यही हमारा कंटिन्यू चल रहा है काफ़ी दिनों से, तो आज भी इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पैराग्राफ दिया जाएगा, वही हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, उसको पढ़ते हैं। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो यहाँ पर आपको एक दिया है बेटा question, look at the animal pictures and write their names. तो आपको यहाँ पर पिक्चर्स में जो एनिमल के एनिमल दिखाई गई हैं या उनकी पिक्चर्स दिखाई गई हैं, उनको देखकर समझना है कि ये कौन से एनिमल है और फिर उनका आपको नेम लिखना है। तो देखो फर्स्ट देखते हैं बेटा हम, ये कौन है? लायन, ठीक है, ये क्या है? शेर है। उसके बाद ये क्या है बेटा? ये है चैकाल, ओके। उसके बाद बेटा ये क्या है? ये सब जानते हैं इसको, तो ये तो डॉग है, ओके। और ये भी सब जानते हैं बेटा, ये क्या है? कंगारू, ठीक है, क्या है ये? कंगारू। उसके बाद बेटा इसको भी सब जानते हैं, तो ये क्या है? चिंपैंजी। क्या है? चिंपैंजी। उसके बाद बेटा ये क्या है? कैमल, ऊँट, ठीक है, जिसको बोलते हैं ऊँट। तो यहाँ पे काफ़ी सारे, तो हम कैमल्स लिख देंगे। यहाँ पर ये क्या है बेटा? बियर, भालू, ओके। तो आपको ये सभी पिक्चर्स देख के समझ में आ गया कि ये कौन-कौन से एनिमल्स हैं और उनके नेम क्या-क्या हैं। अब हम नेक्स्ट करते हैं बेटा, देखो यहाँ पर क्या है, read the following paragraph passage from the lesson, movement directly in front of him startle him. देखो हमने लास्ट बेटा क्या पढ़ा था कि जो वो है जोड़ी, वो ढूंढता ढूंढता जा रहा है उसको, उसने वहाँ पर ये देखा उसकी जो माता है वो मरी हुई है, उसके चारों तरफ बाज है जो मंडरा रहे हैं, वो उनको भगाता है, वहाँ से बहुत ज़्यादा स्मेल वगैरह आ रही है। अब वो आगे बढ़ता है ढूंढने के लिए जोड़ी को, ठीक है, क्यों उसको फ़ोन को ढूंढने के लिए, बेबी डियर को, वो उसको नहीं मिलता है। तो जैसे जैसे वो चलता है तो एकदम से उसके आगे ना एक मूवमेंट, हलचल सी होती है थोड़ी सी, ठीक है। तो movement directly in front of him startle him and so that he tumbled backward, ठीक है। तो एकदम से जो उसके आगे हलचल होती है वो एकदम से उसको चौंका देती है। स्टार्टल्ड का मतलब क्या होता है? चौंका देना, ठीक है, जिसकी वजह से वो क्या होता है, टम्बल्ड बैकवर्ड, यानी कि वो पीछे की तरफ लुढ़कने लगता है या पीछे की तरफ होने लगता है, ठीक है। कौन बेटा? जोड़ी, ठीक है। The fawn lifted its face to his. फिर जो फ़ोन होता है वो क्यों, क्यों होता है, वो हलचल क्यों हो रही थी बेटा? क्योंकि वहाँ पर फ़ोन था, बेबी डियर था। तो वो क्या करता है, अपना जो फेस होता है उसको ऊपर की तरफ उठाता है। It turn its head with a wide wondering motion and shook him through with the stare of its liquid eyes, ठीक है। वो क्या करता है, ये टर्न करता है अपने हेड को बहुत ही, ठीक है, एक थोड़ा सा अपना हेड जो है घुमाता है, ऊपर उठाता है, फिर उसको एकदम से वंडरिंग, मतलब वंडरिंग मोशन, यानी कि एक कह सकते हो अद्भुत नज़ारे से उसको देखता है या एक आश्चर्यचकित नज़ारे से उसको देखता है। और shook him through with the stare of his liquid eye, और अपनी जो लिक्विड आईज हैं उनके उससे वो क्या कर देता है उसको, शूक माने क्या होता है, शूक माने हिला देना, ठीक है, किसी को क्या कर देना, किसी उसको देखकर किसी को सहम जाते हैं, तो उसकी दशा को देखकर वो क्या हो गया था, जो, जो जोड़ी था वो सहम गया था, ठीक है। और स्टेयर मतलब क्या होता है, घूरना, ठीक है। तो वो अपनी जो ये लिक्विड आई, क्योंकि उसकी माता मर गई थी, वो अकेला वन में भटक रहा था, तो जो उसकी भीगी हुई आँखें थी उनसे वो उसको ऐसे देख रहा था कि ये सब देखकर वो क्या हो गया, हिल गया, ओके। तो बेटा वो उसको क्या करता है, हिला देता है। फिर उसके बाद it was quivering, quivering मतलब क्या होता है बेटा, चंचल होना, ठीक है, जिसको नोटी भी बोलते थे हैं। तो वो सब ये देखा उसने, ये सब क्या था, एक चंचल सा था सब कुछ। और वो एक जो छोटा बेबी डियर था वो भी एक चंचल सा था, मतलब ऐसे ही छोटे छोटे तो क्यूट से होते हैं, जैसे छोटे बच्चे चंचल से होते हैं बेटा, ऐसे ही वो था। It made no effort to rise और रन, उसने जो बेबी डियर था उसने ये सब देखने के बावजूद भी वहाँ से उठकर भागने की कोशिश नहीं की। Jody could not trust himself to move, तो जोड़ी समझ नहीं पा रहा था बेटा कि वो आगे बढ़े या नहीं, वो उसको अपने आप पर विश्वास नहीं हो रहा था कि वो क्या करे, अब आगे जाए या रुक जाए वहीं पर ही। ही विस्पर्ड it's me, तो उसकी वो जो थोड़ी बहुत सी हलचल सी की थी उसने, उसको देखकर वो उसको सहलाता है। विस्पर्ड मतलब फुसफुसाना, ठीक है, यानी कि हल्की से स्वर में उसने बोला it's me, यानी कि मैं हूँ। The fawn lifted its nose, फिर जो बेबी डियर था उसने अपनी क्या की, नाक को ऊपर उठाया एंड सेंटिंग हिम, फिर उसको वो चाटने लगा। तो जैसे बेटा एनिमल क्या करते हैं, जब भी वो क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा बेटा कहीं भी जिनको जिनको मतलब वो जानते हैं तो वो उसको क्या करते हैं, चाटना शुरू कर देते हैं। तो वो अपनी नोज़ को ऊपर उठाता है और उसको चाटना स्टार्ट कर देता है। He reached out one hand and laid it on the soft neck, फिर वो क्या करता है, अपना जो हैंड है एक हैंड को ऊपर से उठाता है और laid it on the soft neck, फिर जो जोड़ी है अपने एक हाथ को उठाकर उसके जो मुलायम सी गर्दन है उसके ऊपर रख देता है। The touch made him delirious, ठीक है, जो टच है बेटा उसका वो उसको क्या कर देता है, डेलीरियस मतलब क्या होता है, बेहोश, मतलब एकदम से जैसे हो नहीं जाता कोई एकदम से बहुत दुखी हो उसके ऊपर कोई हाथ रख देता तो वो एकदम से चुप सुनसान एकदम सन्नाटा सा छा जाता है, ऐसा वो हो गया था, ठीक है। He move forward on all four until was closed beside it, वो क्या करता है, वो आगे की तरफ बढ़ता है अपने चारों पैरों से तब तक कि वो उसके बिल्कुल नज़दीक नहीं आ जाता, ठीक है। तो वो क्या करता है, बिल्कुल उसके पास आ जाता है। कौन, जो बेबी डियर था वो बिल्कुल उसके पास अपने चारों पैरों से उसके पास आ जाता है, जब तक वो उसके बिल्कुल पास नहीं होता वो आगे की तरफ बढ़ता जाता है। He put his arms around its body, फिर वो क्या करता है, जोड़ी अपनी जो बाजू हैं उसके चारों तरफ शरीर के रखता है बॉडी के, उसको उठाने के लिए। ए लाइट कन्वल्जन, कन्वल्जन, कन्वल्जन क्या होता है बेटा, थोड़ी सी हलचल सी, ठीक है, थोड़ा सा हिलना डुलना एक तरीके से।
खलबली जिसको बोल देते हैं। ए लाइट हल्की सी खलबली या मतलब हलचल पास्ट ओवर it, तो उसके आसपास से हुई। And but it did not stir, लेकिन वो फिर भी नहीं हिला, ठीक है। कौन? बेबी डियर वहाँ से वो नहीं हिला। He stroked its sides as gently as though the fawn were a china deer. तो जो स्ट्रोक यानी कि जो उसने उसकी साइड्स थी उसको उसने स्ट्रोक मतलब होता है एक तरीके से बेटा सहलाना, ठीक है। तो उसने उसकी जो साइड थी उनको इतने आराम से उठाना, स्ट्रोक मतलब उठाना, ठीक है। तो उसने उसको इस तरीके से उठाया, इतने मतलब जेंटली, इतने आराम से, इतने सॉफ्ट तरीके से, जैसे वो क्या हो, एक चाइना डियर हो। चाइना जैसे बेटा चीनी मिट्टी के बर्तन वगैरह होते हैं तो वो बहुत ही नाजुक होते हैं, उनको बड़े संभाल के रखना होता है, चीनी मिट्टी की मूर्तियाँ भी। तो वो उसको ऐसे ही समझ रहा था कि कहीं से ये टूट टूट ना जाए। ही माइट ब्रेक इट, यानी कि वो शायद टूट जाए। तो इतने आराम से, इतने उससे उसको आ, मतलब कि उठा रहा था वो, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा जो आपका ये वर्ड स्ट्रोक आया है, इसको आप यहाँ पे ऐसे ही ले सकते हो कि जो उसकी साइड्स थी उसको उसने इतने प्यार से उठाया कि वहाँ पर क्या हुआ, चीनी मिट्टी के उसका समझ के उसको, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या दिया हुआ है बेटा हमारा यहाँ पर, नेक्स्ट दिया हुआ है हमारा यहाँ पर कि its its skin was so soft, और जो उसकी स्किन थी बेटा वो भी बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट थी, ठीक है। एकदम से जो छोटे होते हैं बेटा उनकी तो जो स्किन होती है वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट बेटा, it was sleek and clean and had a sweet scent of grass. देखो मैं आपको फिर से समझाती हूँ बेटा, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे वर्ड मीनिंग आए हैं। स्ट्रोक मतलब सहलाना होता है, उसने उसकी जो साइड्स हैं उसको शरीर को इतने आराम से जेंटली सहलाया जैसे कि वो क्या हो, एक चाइना बोन डियर हो, ठीक है, मतलब कि चीनी मिट्टी का बना हुआ है और वो टूट सकता है। और उसकी स्किन जो बहुत ही ज़्यादा मुलायम थी। इट वाज स्लीक, स्लीक मतलब क्या होता है बेटा, चिकनी, और क्लीन मतलब एकदम साफ, and had sweet scent of grass, और उसके अंदर से एक छोटी छोटी धी, धीमी धीमी सी की क्या आ रही थी, घास की खुशबू आ रही थी। सेंट माने सुगंध, ठीक है, मीठी मीठी सी। He rose slowly and lifted the fawn from the ground. तो फिर वो क्या करता है, जोड़ी उसको धीरे से उठाता है और क्या करता है, ग्राउंड से ऊपर अपनी बाजुओं में ले लेता है। It legs hang limply limply, और जो उसके पैर थे बेबी डियर के, वो हंग मतलब होता है, हैंग का ये फुल फॉर्म है, ठीक है, तो इसको लटकाना, तो उसके पैर जो एकदम लटक जाते हैं, लिम्पी मतलब जैसे वो उनके अंदर कुछ भी मतलब कि मूवमेंट नहीं थी, वो ऐसे ढीले ढाले से लटके हुए थे। दे वर सरप्राइजिंग लॉन्ग, और वो इतने ज़्यादा क्या थे, दे वर सरप्राइजिंगली लॉन्ग, वो जो उसके लेग थे वो बहुत ज़्यादा लंबे थे। And he had to hoist the fawn as high as possible under the arm, तो वो भी छोटा था बेटा जोड़ी, तो उसको उठाने पर उसके लेग इतने लंबे थे कि वो ग्राउंड पर ही लटक रहे थे, तो इसको उसे इतना ऊंचा उठाना पड़ रहा था कि उसको मतलब कि अपनी बाजू में उठाना भी मुश्किल हो रहा था, ठीक है। तो आज का पैराग्राफ ये था। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। देखो बेटा, Now complete the following sentences using hints given in the bracket. Dash turn its head with a wide wondering motion, ठीक है। तो कौन अपने मतलब कि सिर को घुमाता है बेटा एकदम आश्चर्यजनक उस तरीके से, तो कौन घुमाता है? फ़ोन, ठीक है। यहाँ पर आप क्या लिख दोगे? फ़ोन। फिर डैश विस्पर्ड इट्स मी, तो ये कौन बोलता है? डो बोलता है, हिरन बोलता है या जोड़ी? तो जोड़ी बोलता है इसको, ठीक है। फिर dash were surprisingly long and he had to hoist the fawn as high as possible under his arm. तो जो कौन करता है बेटा ये, जोड़ीज के लेग थे इतने लंबे या फिर फ़ोन के? तो फ़ोन के लेग थे, ठीक है। तो जो फ़ोन के लेग थे वो इतने लंबे थे कि उसको जोड़ी को ऊपर उठाना पड़ रहा था अपनी बाजू में, जितना ऊंचा उठा सकता था वो। अब answer the following questions. It made no effort to rise और रन, हु इज इट? तो किसने अपने मतलब थोड़ा सा भी एफर्ट नहीं किया कि वो उठे और भाग जाए, किसने? फ़ोन ने, ठीक है। फिर how was the phone skin, तो जो फ़ोन है उसकी स्किन कैसी थी, तो आप क्या लिखोगे बेटा? फ़ोन स्किन वाज, आप यहाँ से लिखोगे its skin was very soft, it was very sleek and clean and had a sweet scent of the grass. यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख दोगे, या आप यहाँ पे लिख देना फोन्स, फोन्स स्किन, बस फोन्स लिख देना इट्स की जगह। Fawn's skin was very soft, ठीक है। It was sleek and simple and यहाँ तक कंप्लीट कर देना आपके लास्ट में। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आएगी, नए नए वर्ड भी पता चलाऊंगे चले होंगे, उनका मीनिंग भी बेटा आप साथ के साथ अपनी नोटबुक में लिख लिया करो ताकि आपको याद हो जाए और आपकी अच्छी वोकेबलरी बन जाए। तो इस वीडियो में बेटा इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.